तो आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ जुड़े हैं मिस्टर गौरव जी, जिन्होंने रिसेंटली जीपीएससी क्लास 2 के नर्मदा असिस्टेंट इंजीनियर में इन्होंने 11th rank किया और इसके साथ साथ इन्होंने बहुत सारे एग्जाम्स क्रैक किए हैं। मैंने सुबह आपको मैसेज भी किया था, आपने बहुत सारे क्वेश्चंस इनके लिए भेजे हैं, तो आपके सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। इससे पहले गौरव, आपको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत स्वागत है आपका Manu Academy में।
Thank you.
और जैसे कि मैं डिस्कस कर रहा था आपसे और इससे पहले भी कि आपने बहुत सारे एग्जाम्स क्रैक किए हैं। रिसेंटली आप जॉब कर रहे हो एसएससी Railway JE में, इससे पहले आपने ssc JE भी क्रैक किया हुआ है, आपने जीपीएससी का AMVI में आपने ऑलरेडी मेडिकल दिया हुआ है, अभी उसका रिजल्ट नहीं आया है, और आपने स्टेट इनकम टैक्स ऑफिसर का भी एग्जाम क्रैक किया हुआ है, आपने टेक्निकल असिस्टेंट का भी एग्जाम क्रैक किया हुआ है। तो मतलब क्या सोच के आप प्लान किए थे कि क्या होता है इन जनरल कि किसी को एक जॉब मिल जाती है गवर्नमेंट जॉब, तो फिर आदमी सेचुरेटेड हो जाता है कि ठीक है एक जॉब तो मिल गई, गवर्नमेंट जॉब चाहिए थी। आपको क्या प्रूव करना था कि आप जॉब पे जॉब क्रैक किए जा रहे हो?
नहीं, मैंने 2015 में जब पहली बार एक गवर्नमेंट ऑफिसर से मिला तभी ऐसा सोचा था कि ज्वाइन तो गवर्नमेंट ही करूंगा। तो बाद में मैंने वो थोड़ा डीप एनालिसिस किया। 2016 में जब आरटीओ की वैकेंसी आई तब पता चला कि मैकेनिकल से हम इस तरह से आरटीओ इंस्पेक्टर भी बन सकते हैं, दूसरे फील्ड में भी हम जा सकते हैं क्लास 2 में। तब से एक गोल सेट कर दिया था कि भाई करना है तो गवर्नमेंट ही करना है, प्राइवेट में जॉब तो नहीं करना है, कि गवर्नमेंट करना है तो गवर्नमेंट।
अच्छा, तो फिर आपने
तो बाद में मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट की और धीरे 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 आगे बढ़ता गया। तो इस साल 2019 में कई सारी भर्ती आई, तभी मैं नोटिफिकेशन निकला तो फॉर्म फिलअप कर दिया और एक प्रिपरेशन का लेवल बन चुका था, तो सभी के एग्जाम दिए और क्वालिफाई भी हो गए।
ओके, मतलब कंटिन्यूअसली आप क्वालिफाई करो। और एक बात ये भी है कि आपके पास वर्कलोड भी, आप रिसेंटली जॉब भी करते हो, जॉब के साथ आप प्रिपरेशन करते हो।
यस
बहुत सारे लोगों का एक्सक्यूज होता है कि जॉब के साथ टाइम नहीं मिलती है, ये नहीं होता है, तो उनको आपसे सीखना चाहिए कि आप जॉब भी करते हो, आपने प्रिपरेशन भी किया, आपने टेक्निकल एग्जाम भी क्रैक किया, आपने नॉन टेक्निकल एग्जाम भी क्रैक किया, pure technical, pure non technical. अगर मैं सिंपल क्वेश्चन यहाँ पे पूछूं तो काफी जो आपने एग्जाम क्रैक किया उसमें काफी वेरिएशन है, उनके सिलेबस में वेरिएशन है, उनके एग्जाम पैटर्न में वेरिएशन है, तो किस तरीके से आपने मैनेज किया? क्या आपने सेपरेट एग्जाम के लिए सेपरेट स्टडी किया या फिर आप एक साथ स्टडी करते गए और फिर आपका एक लेवल बन गया और एग्जाम क्रैक हो गया? जैसे मैं स्पेशली बात करूं तो स्टेट का जो इनकम टैक्स ऑफिसर है वो टोटली नॉन टेक्निकल है, तो एक टेक्निकल स्टूडेंट को नॉन टेक्निकल में स्विच करना आसान तो नहीं होता है, बट लोग कर रहे हैं।
यस।
बट आप टेक्निकल के साथ आप एक साइड टेक्निकल भी दे रहे हो, दूसरे साइड नॉन टेक भी दे रहे हो, तो कितना चैलेंज था और आपने कैसे मैनेज किया दोनों एग्जाम्स को?
Yes sir, मेरा टेक्निकल है वो मैंने पहले ही बीई के वक्त भी वो कंसेप्ट क्लियर कर लिए था, तो टेक्निकल तो थोड़ा थोड़ा स्ट्रॉन्ग ही था। बाद में बात आई नॉन टेक्निकल की। ये जब नर्मदा का वैकेंसी निकला तब मैंने सिलेबस देखा, पता चला कि ये इसमें नॉन टेक का पोर्शन है। तो देखा कि सडन वो हो गया कि ये किस तरह से मैनेज करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक मेरे सूरत में एक फाउंडेशन है, GCS foundation, उसकी हेल्प ली और गाइडेंस मिला कि इस तरह से प्रिपरेशन करना चाहिए। तो बाद में मेरे एक फ्रेंड ने मुझे सजेशन दिया कि आप एक काम करो, पहले एक सामान्य अभ्यास की कोई हमारे यहाँ वर्ल्ड इनबॉक्स की एक बुक आती है, तो ये बुक मैंने, उसने बोला कि एक बार पढ़ो तो थोड़ा हो, तो ये बुक पढ़ा तो बाद में नॉन टेक में भी इंटरेस्ट आया।
ओके, ये
एक बार पूरा पढ़ गया, थोड़ा समझ में आया, थोड़ा नहीं आया, याद रहा कुछ। बाद में यूट्यूब पे सर्च किया तो यूट्यूब पे क्या था कि पॉलिटी थी, हिस्ट्री थी, वो सभी में मुझे इंटरेस्ट पड़ने लगा और करंट अफेयर देखने लगा। तो पता चला कि भाई इस तरह से रैंकिंग अपनी इंडिया की है, फॉरेन अफेयर इस तरह का होता है, तो थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट लगने लगा। बाद में STI की स्टेट टैक्स इंस्पेक्टर की परीक्षा आ रही थी, तो सोचा कि क्या है कि एक लेवल चेक कर लेते हैं कि नॉन टेक में भी हम फाइट कर सकते हैं, क्या हमें इम्प्रूवमेंट की जरूरत क्या है कि जितना हम प्रैक्टिस करेंगे और जो लाइव प्रैक्टिस मिलेगी उसमें लाइव प्रैक्टिस मिलेगी कि एग्जाम अपीयर ही कर रहा हूँ, तो इस तरह से देने गया एग्जाम, तो देखा कि भाई हम at least near about cut off के आसपास तो पहुंच ही रहे।
हाँ,
तो नॉन टेक पोर्शन था वो सही ठीक ठाक हो गया था, और जहाँ पे इम्प्रूवमेंट की जरूरत थी कि पॉलिटी मैंने पहले पढ़ी नहीं, तो पॉलिटी एक बार पढ़ी, दो बार पढ़ी, तीसरी बार, पर चौथी बार तो पूरी समझ आ रही थी और याद भी रहने लगा था, और करंट सिनारियो है उसके हिसाब से ही मैं चलता था। बट ये जो आप बात कर रहे हो कि नॉन टेक के लिए मैं नर्मदा कल्चर स्टेट का और सेंट्रल का बात कर रहा हूँ, तो SSC JE के लिए यदि मुझे नॉन टेक करना है और स्टेट के लिए करना है तो उस दोनों में काफी सारा डिफरेंस है कि स्टेट है वो पूरी तरह करंट पे बेस पे चलता है कि यदि हम करंट पे यदि कुछ होता है कि यदि राष्ट्रपति की वो निमणूक होती है तो उसके हिसाब से वो पॉलिटी में से क्वेश्चन निकाले, जबकि वो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसका क्या होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट का पूरा स्टेटिस्टिकल डेटा रहेगा, ओनली करंट अफेयर अभी का आएगा, बाद में सभी वो दूसरा है वो करंट अफेयर के हिसाब से और स्टेटिस्टिकल डेटा के हिसाब से रहेगा।
ओके
तो उसका जो स्टेट का और सेंट्रल का दोनों का जीके तो थोड़ा डिफरेंट रहेगा।
ओके। जैसे कि आपने कहा कि आप एक बार नॉन टेक पढ़ना शुरू किए तो आपको इंटरेस्ट आने लगा। मेरी ये बहुत बड़ी शिकायत है जो इंजीनियर है ना, ये मतलब आपको नॉन टेक्निकल में इंटरेस्ट आ रहा है, आपको टेक्निकल जॉब भी चाहिए, नॉन टेक्निकल जॉब भी चाहिए। तो आप ये बताओ कि जो नॉन टेक्निकल वाले हैं वो कहाँ जाएंगे? आप सबकी जॉब खा जाओगे आप इंजीनियर लोग। <laughs>
नहीं, हमें पहले से ट्रेंड ही इस तरह से किया गया है कि हमें जो करना है वो करना ही है। अभी क्या है कि मैं इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में मेरा पोस्टिंग हुआ है, तो मैं बेसिक्स ऑफ इलेक्ट्रिकल पढ़ रहा हूँ, basics of electrical, basic of electronics, वो सब कुछ पढ़ रहा हूँ, तो वो भी मुझे समझ में आ रहा है। तो यानी क्या है कि हम लगन लगाने से थोड़ा रीडिंग करते हैं और थोड़ा इंटरेस्ट लेते हैं तो अपने आप इंटरेस्ट तो आएगा ही। ऐसा नहीं है कि ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है मैं नहीं पढ़ूंगा, इस तरह से तो नहीं।
नहीं, उस तरीके से नहीं है। मेरा तो पर्सनल ये ग्रीवेंसेज है कि मतलब इंजीनियर किसी को जीने नहीं दे रहे, उनको टेक्निकल जॉब तो अपनी है ही, नॉन टेक्निकल जॉब भी दूसरे बच्चों के पकड़ रहे हैं। अब बीए बीएससी वाले कहाँ जाएंगे। खैर आगे बढ़ते हैं। अगर मैं थोड़ा सा आपसे स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछूं नॉन टेक्निकल से रिलेटेड, तो आपने नर्मदा भी दिए हैं, नॉन टेक्निकल का पोर्शन उसमें भी है, जैसे कि आपने बताया भी, दोनों में डिफरेंस भी होता है, और ssc JE में भी है, ssc JE का एग्जाम भी आने वाला है, और मैं Railway JE की बात करूं तो उसमें भी है। तो अगर आप स्पेशली कोई बुक या कोई मटेरियल रिकमेंड करना चाहो नॉन टेक्निकल के प्रिपरेशन के लिए, अगर कोई नर्मदा में भी अपीयर होता है, कोई जेई में भी अपीयर हो रहा है एसएससी के या रेलवे के, कोई स्पेसिफिक बुक आप रिकमेंड करना चाहो?
तो जो स्टेट की एग्जाम है उसमें तो क्या है कि पर्टिकुलर सिलेबस के हिसाब से ही जाना चाहिए, बट एसएससी और सेंट्रल का जो एग्जाम निकलता है उसमें मैं प्रीफर करूंगा तो ये लूसेंट की एक बुक आती है, ये लूसेंट की बुक है, तो इसमें से मैंने पूरा जीके किया था। और इसमें हमें जो 1 से 10 स्टैंडर्ड तक जो पढ़ा है वो सब कुछ कवर किया गया है। केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, बायोलॉजी है, जो हिस्ट्री है, सभी का स्टेटिस्टिकल डेटा है, वो जियोग्राफी, सब कुछ इसमें कवर किया।
ओके
यानी मैं मानता हूँ तब तक मैंने जो 3 अटेम्प्ट दिए थे एसएससी है, तो इससे बाहर तो शायद ही कोई क्वेश्चन स्टेटिस्टिक का डेटा का होगा इस तरह।
ओके, मतलब अगर हम सेंट्रल की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो लूसेंट सफिशिएंट है, अगर हम इंजीनियरिंग कोर की कर रहे हैं, हाँ प्योर अगर नॉन टेक की बात ना करें तो,
यस, सफिशिएंट, यस सफिशिएंट। और थोड़ा हम क्या है कि ऑनलाइन हम थोड़ा करंट अफेयर पे ज्यादा फोकस करें तो करंट अफेयर भी उसमें थोड़ा स्ट्रोंग रहना चाहिए, तो 15 मार्क का करंट अफेयर निकलता ही है इस तरह।
हाँ। और जैसे कि आपने बताया कि अगर नॉन टेक्निकल नर्मदा की बात करें तो आपने वर्ड इनबॉक्स की बुक आपने प्रीफर्ड किया था, तो वो सफिशिएंट है।
यस, वर्ल्ड, यस, नहीं सफिशिएंट तो नहीं है, बट वर्ल्ड इनबॉक्स क्या है कि आपको बेसिक्स देगा, उससे आपको थोड़ा इंटरेस्ट लगेगा, इससे सभी सब्जेक्ट का थोड़ा थोड़ा बेसिक लगेगा, तो उसमें जो सब्जेक्ट आपके स्ट्रॉन्ग है वो तो वहां से स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, बट जो वीक है उसको डिप करने के लिए आपको पर्टिकुलर बुक रिकमेंड करनी पड़ेगी या कुछ वीडियोस देखने पड़ेंगे इस तरह से।
ओके ओके ओके, उसके लिए सेपरेट बुक। अगर हम अब टेक्निकल की बात करें तो टेक्निकल में भी आपने जो एग्जाम्स दिए हैं उसमें काफी वेरिएशन है, जैसे ssc JE है इसका लेवल, रेलवे का जो टेक्निकल एग्जाम है उसका लेवल, और नर्मदा का टेक्निकल एग्जाम है, उसके बाद आपने GPSC AMVI भी क्रैक किया हुआ है उसका।
यस,
तो ये जो चार एग्जाम है टेक्निकल के, इनके लेवल में आपको क्या डिफरेंस लगता है और स्पेशली इनकी प्रिपरेशन, अगर टेक्निकल की हम बात करें तो सबकी सेपरेट प्रिपरेशन करने की जरूरत है या फिर आपने एक पढ़ाई का लेवल अचीव कर लिया टेक्निकल में तो फिर सारे एग्जाम्स क्रैक हो सकते हैं?
और स्पेशली आप उन बच्चों को क्या रिकमेंड करना चाहोगे जो सारे एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं, इन सारे एग्जाम्स में?
टेक्निकल की बात करूँ तो टेक्निकल एक ऐसा वो है कि उसमें यदि आपके कंसेप्ट क्लियर हो गए पूरे, तो कंसेप्ट के हिसाब से आप चलोगे तो कोई भी एग्जाम आप अपीयर करो तो उसमें पास हो। बट यदि आप कोई पर्टिकुलर एग्जाम को फोकस कर रहे हो तो मेरा मानना है कि पहले आपको सिलेबस रिफर करना चाहिए। कोई भी एग्जाम हो, हम जिसके लिए जा रहे हैं तो उसका पहले सिलेबस का प्रिंट आउट लेके हमें देखना चाहिए कि कौन कौन से पॉइंट फोकस किया है। मैं स्पेशली बात करूँ तो एसएससी है, रेलवे जेई है, वो डिप्लोमा लेवल का पोस्ट है, तो उसमें क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं कि थियरी बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं। डीप जाएंगे तो थोड़ा डीप जाएंगे, बट न्यूमेरिकल उसमें नहीं आ सकते। न्यूमेरिकल को मैं छोड़ के थियरी पे ज्यादा फोकस करूंगा। यदि मैं आरटीओ क्लास 2 की देने जाता हूँ तो क्या है कि उसमें थोड़ा कंसेप्ट, डीप कंसेप्ट चाहिए होगा, थोड़ा न्यूमेरिकल भी मेरा पोर्शन होना चाहिए कि आईएएस में जो न्यूमेरिकल आते थे 2018 से तो थोड़े टफ होने लगे, बट पहले जो न्यूमेरिकल्स आते थे थोड़ा वो इस तरह से न्यूमेरिकल थोड़ा थियरी बेस्ड, थोड़ा डीप कंसेप्ट वाला, इस तरह से करके जाएंगे तो अच्छा है।
ओके, मिक्स होता है। और स्पेशली मैं बात करूं तो आप जैसे एसएससी रेलवे जेई में आप जॉब भी कर रहे हो और ssc je में भी आपके काफी अच्छे स्कोर थे, तो रेलवे जेई के लिए आपने कौन सी बुक प्रीफर किया था टेक्निकल के लिए अगर मैं बोलूँ
रेलवे जेई के लिए मैंने RS Khurmi किया था, उसमें RK Jain भी किया था। और क्या है कि मैंने पहले से ही गेट के कंसेप्ट क्लियर करके 2016 से मैंने वो पार्ट टाइम कोचिंग चालू किए थे, तो मैंने नोट्स बनाए थे अपने।
तो?
तो नोट्स पहले से ही मेरे बनाने की आदत थी कि मैंने इस तरह से मेरे एक नोट्स बनाए थे कि पर्टिकुलर एक एक थिंग है जो मेरी समझ में आता है, इस तरह से लिखता जाता हूँ, उसमें कलरफुल थोड़ा रखता हूँ, यानी रिवीजन के वक्त पे थोड़ा मैं क्या है कि वो ऐसा ना फील हो कि ये पढ़ना नहीं है इस तरह से, यानी मेंटेन, हाँ बोरिंग फील नहीं हो, ये कलरफुल पूरा बनाया था।
ओके, हाँ, बोरिंग ना लगे, हाँ मतलब इंटरेस्टिंग रहे।
और जो बाद में क्या है कि यदि हम कोई एग्जाम फेस करने जा रहे हैं तो उसका प्रीवियस सिनारियो देखना बहुत जरूरी है कि यदि मैं आरटीओ की एग्जाम देने जा रहा हूँ तो आरटीओ के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, क्वेश्चन पेपर, तो वो क्वेश्चन किस तरीके से निकलते हैं, कहाँ से वो लोग निकालते हैं, यानी कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं, तो वो देखना बहुत जरूरी था।
लेवल क्या है उनका, क्वेश्चन का लेवल क्या है,
तो यस उसका लेवल क्या है तो वो देख के जाना जरूरी है।
उस हिसाब से प्रिपरेशन करना चाहिए। ओके, तो जैसे कि अभी हमने देखा भी कि पेंडेमिक था तो बहुत सारे एग्जाम्स पोस्टपोन हुए हैं। अब हमें ऐसा फील होता है कि जब एग्जाम आएंगे तो कंटिन्यूअसली आएंगे, एक साथ आएंगे। तो अगर हम ये कंसीडर करके चलते हैं कि 2 to 3 month में एग्जाम्स आने वाले हैं, तो स्टूडेंट के पास यही जो टाइम है 2 to 3 month का जो क्रूशियल टाइम है, आप अपने हिसाब से क्या रिकमेंड करना चाहोगे कि उनको कैसे प्रिपरेशन करना चाहिए, उनकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए प्रिपरेशन की?
यदि मैं होता तो पहले तो सिलेबस प्रेफर करता। सिलेबस के हिसाब से हम आरटीओ यदि फोकस करते तो आरटीओ में क्या है कि 125 मार्क का जो टेक्निकल है, तो टेक्निकल में पहले मैं अपनी हैंड नोट है जो मेरा कंसेप्ट क्लियर, यदि कंसेप्ट किसी स्टूडेंट का क्लियर नहीं है तो वो क्या करे कि थोड़ी रेफरेंस बुक जो बी के टाइम पे उसने पढ़ी है वो बुक पढ़े, या पहले पर्टिकुलर एक एक सब्जेक्ट को लेके वो पहले कंसेप्ट क्लियर कर ले, बाद में ऑनलाइन मटेरियल वो गूगल पे किसी की एंड नोट मिल जाएगी, यदि अपनी एंड नोट नहीं है तो किसी की यदि एंड नोट का वो समझ में आता है तो इस तरह से पहले वो कंसेप्ट क्लियर हो जाए।
हम्म।
बाद में यदि आप क्लास 2 फोकस कर रहे हो तो IAS gate के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर तो सोल्व करे ही, यदि क्लास 3 कर रहे हैं तो पहले उसका ट्रेंड देखे कि प्रीवियस ईयर जो पेपर हुआ था उसका किस तरह से पेपर आया था, वो सब कुछ वो इस तरह से पहले मैं करूंगा।
ओके।
और बाद में क्या करूंगा कि ये सब कुछ होने के बाद मेरी जो एक स्ट्रेटेजी थी वो ये बुक थी, ये मुझे मैंने 2017 में फ्लिपकार्ट से खरीदी थी।
ओके।
और क्या बोलता हूँ कि ये मैकेनिकल की मैं भगवत गीता ही मानता हूँ कि क्या है कि कभी भी मैं जाता हूँ साथ में इसे रखता हूँ, कभी भी मुझे कुछ डाउट आया सोल्व किया तो उसमें यदि मैंने मुझे फ्लूइड का कोई नया क्वेश्चन मिला और उसमें यदि कंसेप्ट कुछ था तो मैं इसमें लिख लेता था कि जो कंसेप्ट जहाँ पे है वहाँ पे नीचे नोट मार के डाल देता था।
ओके।
यानी छोटी छोटी जो नोट्स मैंने बनाई थी, अभी इसमें 500 से ज्यादा मैंने नोट्स मारी हुई है।
लेता है, हाँ। ओके।
और क्या है कि इस बुक को मैंने 15 से 16 बार रिपीट कर दिया है।
ओके।
तो क्या है कि ये पूरा मैकेनिकल यदि आपका कंसेप्चुअल बेस होगा, अभी मैं 2-3 महीने से मैंने मैकेनिकल देखा भी नहीं है तो थोड़ा भूल गया हूँ, तो ये एक बार करूंगा तो पूरी तरह से मुझे वो जो फॉर्मूला बेस है थ्योरी थोड़ा ही भूल गया होगा तो वो सब कुछ रिवाइज हो जाएगा। यानी ये एंड टाइम पे ज्यादा काम आएगा रिवीजन पे।
ओके, तो यही मैं क्वेश्चन भी पूछने वाला था आपसे कि अगर आप रिवीजन स्ट्रेटजी बताएं कि बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं कंफ्यूज होते हैं, और एक इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे और भी है कि आपसे एक चीज और सीखना चाहिए जो एस्पिरेंट्स हैं, कंसिस्टेंसी को लेके। बहुत सारे लोग मुझसे ये सवाल कहे थे आपसे पूछने के लिए कि एक कंसिस्टेंसी वो कैसे मेंटेन करें और रिवीजन की स्ट्रेटजी क्या फॉलो करें।
कंसिस्टेंसी के बारे में बताऊँ तो क्या है कि 8 घंटे पढ़ लेना, 10 घंटे पढ़ लेना, वो मेरी वो स्ट्रेटेजी नहीं थी। मेरा क्या था कि 2-3 घंटे पढ़ो बट सफिशिएंट, इस तरह से डीप उसका वो क्या है कि पूरा कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ना कि वो कॉन्सेप्ट क्या कहना चाहे। मैं पहले से ही 2-3 घंटे पढ़ता हूँ, 2-3 घंटे 1-2 घंटे फिर से रेस्ट करके फिर से पढ़ता हूँ, इस तरह से टुकड़े टुकड़े में पढ़ता हूँ। और क्या है कि यदि आज मैंने एक थर्मोडायनेमिक्स यदि उठाता हूँ तो मेरा इस तरह से स्ट्रेटेजी रहेगा कि पहले मैं थर्मोडायनेमिक्स का पीके नाक करूंगा, पीके नाक के बाद में मैं अपनी हैंड नोट्स उठाऊंगा, बाद में IAS के करूंगा, गेट के करूंगा, RS Khurmi के करूंगा, सभी पोर्शन आ गया, बाद में दूसरा सब्जेक्ट करूंगा। ये सभी करने में मुझे मिनिमम 20 से 30 दिन लगेगा। तो यदि ये एक बार आ गया तो एटलीस्ट समझ में तो आ गया। अब रिवीजन की बारी आती है तो मेरी जो वो मैकेनिकल की मैंने आपको बुक बताई, वो बुक को एक बार पूरा रिपीट कर दूंगा। और क्या करूंगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है तो वो सोल्व करूंगा अपने हिसाब से कितने मार्क आए। और जो यहाँ पे न्यूमेरिकल की बात आती है कि न्यूमेरिकल क्लास 2 में पूछा जाता है, तो पहले जो मेरा GSECL में 0.25 मार्क से रह गया था 2017 में। तो तब मैंने वो देखा था कि न्यूमेरिकल में मैं कहाँ पे वो मिस कर रहा हूँ।
ओके,
तो क्या है कि IAS के क्वेश्चन जब हम सोल्व कर रहे होते हैं ना, तो क्या है कि न्यूमेरिकल का क्वेश्चन आता है, हमें फॉर्मूला आता है, यानी अपने हिसाब से कर लेते हैं, अच्छा ये आ गया, फॉर्मूला आ गया, यानी उसका आंसर आ जाए। पर सही में आप यदि उसको ट्राई करते हो तो आंसर नहीं आता है। तो जितनी हम रिपीटेड वर्क करेंगे उसका ट्राई करेंगे, फॉर्मूला तो सभी को आता है, बट उसमें जो वहाँ पे जो आप एग्जाम हॉल में बैठे होगे तब यस कैलकुलेशन आपके ऊपर प्रेशर होगा, 300 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, वो भी 180 मिनट में, तो वो सब कुछ प्रेशर पे आप कैसे मेंटेन कर पाते हो वो ज्यादा है।
कैलकुलेशन है। हाँ, मतलब आप ये कह रहे हो कि जब आप प्रैक्टिस करने बैठो तो ये ना देखो कि ये आपको आता है, एक बार उसको आप पूरा सॉल्व करो, फिर देखो कि आपका आंसर मैच कर रहा है कि नहीं, क्योंकि कैलकुलेशन mistake भी होते हैं अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किए हैं तो, और हो सकता है कि अगर प्रैक्टिस ना करो तो एग्जाम में कंफ्यूजन भी हो।
Yes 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 yes
तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अब है AMVI से रिलेटेड। जैसे AMVI में बहुत सारे बच्चों का डाउट है और आपने उसमें मेडिकल दिया हुआ है, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ है, रिजल्ट का वेट कर रहे हैं लोग, रिजल्ट नहीं आया अभी, और आपने जैसे बताया कि आपने तो एफिडेविट भी सबमिट कर दिया कि आपको जॉब नहीं लेनी है, तो ये बहुत अच्छी बात है।
yes yes.
हम तो इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई देंगे क्योंकि बहुत सारे बच्चे परेशान होते हैं।
नहीं, आपका ही वीडियो मैंने देखा था पहले, इसलिए।
अच्छा, हाँ, मुझे कई सारे लोगों ने कहा था कि सर आप एक बार कहो, रिकमेंड करो कि बहुत सारे लोग हैं जो क्लास 2 में सेलेक्ट हुए हैं, अगर उनको ज्वाइन नहीं करना है तो एफिडेविट सबमिट करें, तो हम आपको कॉन्ग्रेचुलेट कहेंगे कि आपने मतलब दूसरों के बारे में सोचा नहीं। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि इकट्ठा करने लगते हैं कि मेरे पास ये भी पोस्ट है, मेरे पास ये भी पोस्ट है।
Thank you.
तो यहाँ पे जो Doubt है स्टूडेंट्स का वो मेडिकल से रिलेटेड है कि अगर हम स्पेसिफिक मेडिकल की बात करें तो क्या क्या वो मेजर करते हैं, क्या क्या टेस्ट रहता है मेडिकल के लिए क्लास 3 में।
Yes. मेडिकल में एक हाइट टेस्ट रहता है, चेस्ट और वेट का टेस्ट रहता है, बाद में एक आई का टेस्ट रहता है, आई में आपके नंबर है तो वो बताना रहता है, और कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट रहता है, कलर ब्लाइंडनेस नहीं होनी चाहिए,
ओके, अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो कोई स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट रिक्वायर होता है या जो जनरल डॉक्यूमेंट्स हैं वही चाहिए होते हैं?
जनरल डॉक्यूमेंट ही रहता है।
कुछ लोगों का ये भी डाउट है कि जो CCC का सर्टिफिकेट होता है क्या वहां पे डिमांड किया जाता है, या फिर बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि उनका 12th में कंप्यूटर है या फिर कैड कैम उन्होंने पढ़ा हुआ है तो वो कंसीडर कर लेते हैं या CCC या जनरल कंप्यूटर नॉलेज उसको कंसीडर करते हैं?
एज पर my knowledge तो ऐसा है कि 12th का यदि आपने 12th science किया है तो उसमें आपका कंप्यूटर सब्जेक्ट रहता है, तो 12th में यदि कंप्यूटर दिया है तो CCC की जरूरत नहीं रहती as per my knowledge.
बस, Okay, separate certificate की जरूरत नहीं पड़ती आपको। अच्छा, दूसरा क्वेश्चन है कि क्या अभी आप क्लास 2 का जो है MVI की पोस्ट है उसके लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आपने क्विट कर दिया?
नहीं, अभी मैं एक्ट एंड रूल्स आपके पढ़ रहा था, बाद में गैजेट भी पढ़ रहा था, बट अब नहीं करने वाला हूँ उसकी तो।
अच्छा, आप एग्जाम में अपीयर नहीं होने वाले हो?
नहीं, एग्जाम में अपीयर तो होगा बट इंटरव्यू देने नहीं जाऊंगा।
अच्छा, ओके। कुछ लोगों ने इसके लिए भी आपसे सवाल पूछे हैं कि अगर हम पर्टिकुलरली बात करें एमवीआई और AMVI के लिए तो टेक्निकल के लिए कौन सी बुक फॉलो करनी चाहिए, और जो नॉन टेक का इसमें पोर्शन है, चाहे वो इंग्लिश का हो, गुजराती का हो, या फिर ये जो एक्ट एंड रूल है, इसके लिए आपकी क्या स्ट्रेटेजी थी अभी तक जो प्रिपरेशन आप कर रहे थे?
मैंने यस मैंने स्ट्रेटेजी बनाई थी, उसके हिसाब से क्या है कि मेरा टेक्निकल तो स्ट्रॉन्ग ही है कि 125 मार्क है, उसमें से मुझे डेफिनेट पता है कि मैं यदि इजी क्वेश्चन आता है तो 100 के अप खींच सकता हूँ, और यदि थोड़े हार्ड रहता है कि 80 से अप खींच सकता हूँ। यानी टेक्निकल में तो मुझे ज्यादा फोकस करने की कुछ जरूरत नहीं है। यदि किसी का टेक्निकल थोड़ा वीक है तो उसे टेक्निकल पे फोकस करना चाहिए। और टेक्निकल में जो अभी मैंने स्ट्रेटेजी बनाई थी कि नया ऑटोमोबाइल का थोड़ा सिलेबस आया है, तो मेरा मास्टर से वो आईसी इंजीनियर ऑटोमोबाइल में, तो उसमें ट्रबल शूटिंग डायग्नोसिस को लेके वो सभी को कंफ्यूजन रहता है।
अच्छा।
तो अभी तो मैंने मास्टर्स के टाइम पे जो बुक पढ़ी थी ट्रबल शूटिंग, वो मैं बताना चाहूंगा। एक थी ऑटोमोटिव मैकेनिक्स करके एक बुक है, विलियम एच क्राउस और डोनाल्ड एच आलिंगन, मैग्रो हिल पब्लिकेशन की है। थोड़ी टफ लैंग्वेज लगेगी बट उसमें ट्रबल शूटिंग का, डायग्नोसिस का सभी पोर्शन मेरे हिसाब से आ जाएगा। तो क्या है कि यदि कुछ नया जीपीएससी करती है और नया ऑटोमोबाइल का कुछ आता है तो ये भी बैकअप करके रखना चाहिए। और जो इस बार है क्या है कि गुजरात में जो सिनेरियो चल रहा है कि 5 6 6 मार्क में पूरा कंपटीशन ओवर हो जाएगा। तो क्या है कि टेक्निकल यदि किसी का थोड़ा वीक है तो वो एक्ट एंड रूल्स में भी फाइट कर सकता है कि एक्ट एंड रूल्स है। अभी क्या है कि मैं मान के चलो कि 4 महीने के बाद एग्जाम आता है, तो मैं मानता हूँ कि 4 महीना सफिशिएंट है कि एक्ट एंड रूल्स को आप पूरा रट लो कि कभी भी। और एक्ट एंड रूल्स में जो मैं स्ट्रेटेजी करता था कि हम दो लोग एक साथ प्रिपरेशन कर रहे थे तो एक दूसरे के साथ डिस्कशन करना बहुत बेटर रहेगा कि ये कलम है उसका क्या रहेगा, इसका क्या रहेगा, इस तरह से कि हम फॉर्म फिल करना चाहते हैं, फिटनेस सर्टिफिकेट करवाना चाहते हैं, दूसरा कुछ एनओसी लेना है, तो जितना डिस्कशन रहेगा उतना उसमें बेटर रहेगा। और जब मैं बात करूँ तो मैंने रेलवे ज्वाइन कर लिया था, तो आरटी थोड़ा मैं प्रिपरेशन मैंने छोड़ दिया था, बट जब लॉकडाउन आया तब मुझे पता चला कि ये क्या है। आपका कमेंट भी मैंने पढ़ा था कि आप थोड़ा बीच में वो फ्रस्ट्रेट हो गए थे कि किसी ने ऐसा वैसा कमेंट कर दिया था। बट एक बात तो सही थी कि जब मैंने गैजेट पढ़ा तब कुछ समझ में नहीं आया, तब एक पूरे गुजरात के लिए आप होप बन के आए कि एक्ट एंड रूल्स में Manu Academy यदि है तो हम कर पाएंगे। कि आपका जो 60 वीडियो था, 16 वीडियो, 60 वीडियो, वो मैंने पूरा देख लिया। क्या था कि बेसिक ओवरव्यू समझ में आ गया, और बाद में मैंने जो गैजेट पढ़ने चालू किए तो उससे काफी सारा मुझे हेल्प हो गया। तो क्या है कि अब मैंने उसकी प्रिपरेशन अभी छोड़ दी है, बट यदि स्टूडेंट कर रहे हैं तो मैं मानता हूँ कि उसमें ग्रुप डिस्कशन ज्यादा रोल प्ले करेगा। और बात आती है गुजराती इंग्लिश पे, तो इंग्लिश तो मेरा थोड़ा वीक है, बट मैं गुजराती पे पूरी पकड़ बना के रखता हूँ कि 45 मार्क्स तक तो खींच सकता हूँ उसमें।
ओके।
तो गुजराती के लिए मैंने जो प्रीफर की थी, सभी लोग I think यही करते होंगे, गुजराती व्याकरण अक्षर पब्लिकेशन की कोई बुक आती है।
ओके। अच्छा, हाँ, अक्षर पब्लिकेशन को ऐसा।
तो क्या है कि एक बार मैंने पढ़ ली थी, यस यस, तो क्या है कि मैंने एक बार तो ये पढ़ ली थी। और इसमें जो आता है ना वो क्या है कि हम जो डेली रूटीन में गुजराती बोलते हैं वो समझ में आती है, तो हमें ज्यादा, यदि इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा होगा तो उसको थोड़ी दिक्कत रहेगी, बट यदि गुजराती मीडियम वाला है तो समानार्थी विरुद्धार्थी रूढ़ी प्रयोग इस तरह से बोलते हैं, तो सब कुछ वो रूटीन लैंग्वेज में आता है, वही है। क्या है उसमें प्रैक्टिस की ज्यादा जरूरत रहती है। तो छंद अलंकार ऐसे कुछ 20 मार्क ऐसे है कि आप वो कंफर्म खींच ही सकते हो, उसमें से एक मार्क आप गवा नहीं सकते। एक जो थोड़ा टफ रहेगा वो क्या रहेगा कि समानार्थी विरुद्धार्थी ऐसे शब्द आएंगे, शब्द का जो रहेगा वोकेबुलरी, उसमें थोड़ा आप वो हो सकते हो।
ओके।
बाकी जो मैंने 10 पेज की एक नोट बनाई है कि 10 पेज में से ही सब कुछ निकल गया कि छंद है तो छंद का, अलंकार है तो अलंकार, इस तरह से वो सब कुछ मैंने बनाया कि रिवीजन के टाइम पे इस तरह से ही इसको ही रिवीजन करना है। और ये लास्ट डे की है, ये लास्ट डे स्ट्रेटेजी मैंने बनाई थी कि इम्पोर्टेंट फॉर्मूला है, 10 पेज का लिया है कि जब मैं एग्जाम देने जा रहा हूँ और 3 घंटे की देर है तो बाहर बैठ के मैं पढ़ सकता हूँ इसको, उस वक्त मुझे कुछ नहीं करना, ओनली फॉर्मूले है जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है वही याद रखना है इस तरह से।
ओके, एक लास्ट क्वेश्चन, अब हम थोड़े से आपके इंटरव्यू की तरफ बढ़ते हैं। नर्मदा का जो आपका इंटरव्यू हुआ था, कोई ऐसा एक्सपीरियंस, कोई ऐसा सवाल जो आपको लगता है कि शेयर करना चाहिए, एस्पिरेंट्स को हेल्प करेगा, किस तरीके से इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना चाहिए बच्चों को, टेक्निकल क्या लेवल कैसा होता है इंटरव्यू का, क्या नॉन टेक्निकल चीजें भी पूछी जाती हैं?
नर्मदा का इंटरव्यू के बात करें तो कोई पर्टिकुलर ऐसी प्रिपरेशन तो मैंने नहीं की थी, बट मैं दृष्टि आईएएस के वीडियो देखता था किस तरह से बात करनी चाहिए, किस तरह से वो हम कम्युनिकेशन करते, इस तरह से मैंने किया था। बट मेरा जो टेक्निकल इंटरव्यू है, मैंने अपना ब्रीफ किया तो बताया कि आप मास्टर्स किए हुए हो तो आप इस जॉब में आप अपना रोल कैसे प्ले करोगे।
ओके।
तो पहले तो यही क्वेश्चन आया कि किस तरह से आप रोल प्ले, तो वो मैंने बता दिया कि इस तरह से मैं अपना नॉलेज शेयर कर पा। बाद में मेरा आईसी इंजन और ऑटोमोबाइल पे मास्टर्स था तो उस पर गए, तो मुझे क्या था कि थोड़ा इस तरह से वो कंडीशन बेस्ड क्वेश्चन दिया गया कि यदि मेरे पास पेट्रोल गाड़ी भी है और डीजल गाड़ी भी है, दोनों मेरे पास बैटरी डिस्चार्ज हो चुकी है और मेरे पास धक्के मारने वाला एक ही आदमी है, तो यदि मुझे धक्के मरवाना है तो मैं किसको ले जाऊंगा, किस गाड़ी को पहले प्रीफर करूंगा।
अच्छा। हाँ हाँ।
तो थोड़ा मैं वहाँ कंफ्यूज भी हो गया था। और उटपटांग आंसर तो नहीं देना चाहिए इंटरव्यू में। एक बात तो थी, यदि मुझे गेस भी नहीं करना है तो नहीं सॉरी सर मैं ये आंसर नहीं देता। और दूसरा एक क्वेश्चन था कि यदि मैं दो पिस्टन सेम साइज के लाके रखता हूँ, यूज पिस्टन, पेट्रोल का पिस्टन पड़ा हुआ है, डीजल का पिस्टन पड़ा हुआ है, आप इसको कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हो?
ओके, तो मतलब
तो सभी पॉइंट ऑफ व्यू से वो ले रहे थे कि किस तरह से आप ये कंडीशन पे सिचुएशन, थोड़ा नर्वस भी हो रहे हो, किस तरह से आपने ये सुना है, ये सुना है, CRDI, थोड़ा वेल्डिंग पे भी गए। तो जो मेरा स्ट्रॉन्ग टॉपिक था उस पर मैंने पकड़ जमा ली थी, बट जो नहीं था, यानी मेरा आप मान के चलो तो 70% ही मेरा मैंने क्वेश्चन दिया, तो टोटल 40 क्वेश्चन थे, उसमें से 30 ही क्वेश्चन का मैंने आंसर दिया था। दूसरे में यदि नहीं आता है तो गेस करने से अच्छा है कि आप थोड़ा वो इग्नोर ही कर दो, क्विट कर दो, क्विट कर दो कि सर सॉरी सर ये मुझे नहीं पता है इस तरह।
ओके, क्विट कर दो, आप कह दो कि हाँ क्विट कर दो फिर।
यार कॉन्फिडेंट फुल रहना है।
ओके।
वो तो है कि मुझे पूछा गया था कि PSI आपके टायर में कितनी प्रेशर हवा होती है, तो मैंने बोला कि 35 और 40 में रखता हूँ। तो क्या 35 और 40, उसने ऐसा बोला, तो मैंने बोला कि PSI, तो PSI क्या होता है, पाउंड स्क्वायर इंच होता है, बट वहाँ पे जो प्रेशर होता है ना उसमें मैं बोल गया पास्कल, तो वो बोलते हैं कि पास्कल are you sure, तो मैंने बोला कि यस सर पास्कल होता है।
हम्म हम्म,
तो थोड़ा कहीं पे कॉन्फिडेंस भी ऐसा हो सकता है, बट गलत था, बट इस तरह से रहता है।
हाँ हाँ, ओके। चलिए, अब मुझे पता है कि जो आपने 2-3 क्वेश्चन बताया है कि कौन से गाड़ी को पुश करेंगे, क्या करेंगे, वो मुझे आने वाला है कम बैक कि सर आप बताओ वो कैसे होने वाला है। तो कोई बात नहीं, वो हम डिस्कशन करें। आपने क्या उसका रिप्लाई दिया था या आपने क्विट किया था उस क्वेश्चन को?
पिस्टन वाले में आंसर दिया था, और डीजल वाले में भी मैं गेस तो कर ही रहा था कि मैं पेट्रोल ही ले जाऊंगा, क्योंकि डीजल है उसका कंप्रेशन रेशियो हाई रहता है, तो पेट्रोल ही मैं प्रीफर करूंगा।
हाँ एकदम सही।
बट उस वक्त पे मैं पूरा ब्लैंक हो चुका था, क्योंकि मेरा जो इंटरव्यू था उसमें स्टार्टिंग थोड़ा वीक हो गया था, तो वो मैंने क्विट किया था।
ओ अच्छा, वो स्टार्टिंग
बट पिस्टन में मैंने बोल रहा था, और बाद में जो क्वेश्चन लगातार आए तो एक साथ मैंने 25 क्वेश्चन के तो आंसर धड़ाधड़ दे दिए थे, तो वो वहां पे मैं स्ट्रोंग हो गया, बाद में लास्ट में थोड़ा वीक हो गया था इस तरह।
तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा आ गया। हाँ, वो क्या है क्वेश्चन अगर आता है,
कॉन्फिडेंस एक बार क्या है कि आप स्टार्टिंग करते तो अंदर जाते हो, माहौल पूरा अलग होता है। यस
नहीं नहीं बिल्कुल सही बात है। अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, अगर स्टार्टिंग के क्वेश्चन अच्छे आ जाते हैं तो आपका शुरू में ही कॉन्फिडेंस क्या होता है, लेवल बढ़ जाता है।
यस
और शुरू में ही ऐसे क्वेश्चंस फायर हो गए जो आप को नहीं आ रहे, मिस फायर हो रहे हैं, तो फिर आदमी का कॉन्फिडेंस भी चला जाता है।
यस यस।
चलिए कोई नहीं, चलिए अब हम इंटरव्यू के लास्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगर आप अपने तरफ से जो भी एस्पिरेंट्स हैं, चाहे वो टेक्निकल के हों नॉन टेक्निकल के हों, अगर आप अपने तरफ से उनको कुछ बताना चाहते हैं, कोई सजेशन देना चाहते हैं, तो मोस्ट welcome.
बताना तो ये चाहूंगा कि कंसिस्टेंसी बनाए रखे और मेहनत करते जाए, रिजल्ट कुछ भी आए। मैं अपनी बात बताऊँ तो मेरा एक बार फेलियर हुआ, बाद में मैंने 3 साल तक कुछ 2 साल तक तो कुछ एग्जाम नहीं आए, बट कंसिस्टेंसी बनाए रखी, पूरा विश्वास था कि कर तो पाऊंगा ही एक बार, तो निकल जाता है कि थोड़ा बीच में ऐसा समय आता है, फैमिली प्रेशर भी बनता है, जॉब का प्रेशर बनता है, एज होती जा रही हो, बट ये सभी प्रेशर के बीच में जो एक एग्जाम है वही प्रेशर के बीच में लेना है कि एग्जाम ही हमें ये सिखाता है, ये ओनली रीडिंग का कंसेप्ट का ऐसा नहीं है, बट ये एग्जाम यही हमें सिखाता है कि क्या है कि प्रेशर के बीच में आप कैसे काम ले सकते हो, ये हमारा वो जीपीएससी मेन देखता है। तो मैं बताना चाहूंगा कि तैयारी पूरी रखे, एक बार तो काम है।
पेशेंस के साथ तैयारी करते रहें आप। अगर आप ऑनेस्टी से तैयारी कर रहे हैं तो सक्सीड जरूर करेंगे।
पेशेंस, यस
एक लास्ट क्वेश्चन आपके चॉइस पे है, अगर आप देना चाहो तो।
यस,
आप मैरिड हैं अभी या अनमैरिड हैं?
अनमेरिड।
अच्छा, अनमैरिड हैं आप, तो पूरे कंसंट्रेशन के साथ, और कोई डाइवर्जन नहीं था आपकी जिंदगी में, केवल और केवल पढ़ाई ही थी।
नहीं, डाइवर्जन तो कई आए थे, बट इग्नोर करते गए, धीरे धीरे <laughs> आगे बढ़ते गए।
<laughs> चलिए ठीक है, तो वही होता है कि आप डाइवर्ट नहीं होगे तो ही सक्सीड कर पाओगे, अगर रास्ता चेंज हो गया तो फिर तो मंजिल गई आपकी काम से। तो जितने भी एस्पिरेंट्स हैं, उम्मीद करते हैं कि आपसे कुछ ना कुछ सीखे होंगे।
यस,
स्टिल अगर आपका कोई डाउट है तो ये वीडियो कल लाइव होने वाली है 10 o'clock पे। आप कमेंट बॉक्स में अपना जो भी डाउट है आप करिएगा, और हम उम्मीद करते हैं कि गौरव आपको रिप्लाई भी देंगे और डेफिनेटली आपका रिप्लाई देंगे। अगर कोई डाउट है तो आप जरूर लिखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और जो एस्पिरेंट्स उनको मोटिवेट करने के लिए।
ओके, मैं टेलीग्राम,
हम उम्मीद करते हैं कि आप इन फ्यूचर जो भी आपकी इच्छाएं हैं, जो चीज आप सक्सीड करना चाहते हो जरूर करें। और पूरी Manu Academy की तरफ से आपका बहुत बहुत आभार।
thank you.